Hello defence lover, welcome to my channel Indian defence news zero zero seven. दोस्तों आज की वीडियो में आपको बताने वाले हैं इंडिया की लेटेस्ट sniper rifle के बारे में, जो कि हमें एस देगी एलएसी पर चाइना के खिलाफ स्पेशली। सो एंड तक मेरे साथ जुड़े रहना और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन दबाना मत भूलना, जिससे कि लेटेस्ट वीडियो आप तक पहुंचती रहे। तो दोस्तों वीडियो को स्टार्ट कर लेते हो। बात कर रहा हूँ मैं Sako T R G forty two sniper rifle के बारे में और इससे बनाता है फिनलैंड। तो दोस्तों इस sniper rifle को हमने अपनी आर्मी में कंडक्ट कर लिया और इसे यूज़ करेंगे हमारी special para forces. So detail में बात करते हैं sniper rifle के बारे में। टाइप की बात करें तो एक sniper rifle है, ओरिजिन है फिनलैंड की। इन सर्विस की बात करें तो 2000 से लेके अभी तक इसे यूज़ किया जा रहा है। डिज़ाइन की बात करें तो इसके कई वेरिएंट्स हैं। जो TRG-21 और TRG-41 था उसे 1989 में डिज़ाइन किया गया था, जबकि इसका TRG-22 और TRG-42 को 1999 में से डिज़ाइन किया गया था। वही बात करें इसके मैन्युफैक्चरर की तो इसका जो मैन्युफैक्चरर वो है साको। बात करें इसके प्रोड्यूस्ड ईयर की तो दोस्तों TRG-21 और TRG-41 को 1989 से लेकर 1999 तक प्रोड्यूस किया गया है, लेकिन TRG-42 को 1999 से लेकर अभी तक प्रोड्यूस किया जा रहा है। यहीं पे बात कर लेते हैं अब इसके एक्शन की, तो इसमें बोल्ट एक्शन यूज़ होता है। वही बात करें इस स्नाइपर राइफल्स की वेट की तो TRG-22 जो कि एमपीटी होती है, यानी इसमें कोई भी इम्यूनिशन यूज़ नहीं हो रहा है, यानी कोई भी कारतूस यूज़ नहीं हुआ, मैगजीन वगैरह यूज़ नहीं हो रही। Without magazine TRG-22 तकरीबन 5.2 केजी की है। वहीं पे TRG-42 तकरीबन 6.55 केजी की है। अब बात करेंगे इसकी लेंथ की तो TRG-22 इसकी लेंथ है 1000 mm से लेके 1150 mm की। जबकि बात करें TRG-42 की तो इसकी लेंथ है 1020 mm से लेके 1200 mm की। वहीं पे बात करें इसकी बैरल लेंथ की तो TRG-22 की बैरल लेंथ है वो 660 mm की है, जबकि TRG-42 की जो बैरल लेंथ है वो 690 mm की है। वहीं बात करें हम इसके कार्ट्रेज की तो TRG-22 में 0.260 रेगमिस्टन कार्ट्रेज यूज़ होता है, जबकि जो भारत द्वारा यूज़ की जाएगी sniper rifle उसमें यूज़ होगा .338 Lapuamagnum. अब बात करेंगे इसकी अफेक्टिव फायरिंग रेंज की। TRG-22 की अफेक्टिव फायरिंग रेंज है 800 मीटर, जबकि जो भारत खरीद रहा है Sako TRG-42 इसकी अफेक्टिव फायरिंग रेंज है 1500 मीटर। वहीं बात करेंगे इसके फीड सिस्टम की तो इसमें 5 round detachable box magazine use होती है जब हम कार्ट्रिज यूज़ करते हैं .338 Lapuamagnum. वहीं पे जब हम cartridge .300 Winchester magnum use करते हैं तो इसकी बॉक्स मैगजीन 7 राउंड की होती है। वहीं पे जब बात करें हम .308 विंचेस्टर की तो 10 राउंड डिटैचेबल बॉक्स मैगजीन इसमें यूज़ होती है। यहीं पे बात कर लेते हैं हम इसकी साइट की तो इसमें अपार्चर रियर साइट यूज़ होती है जो कि डे और नाइट दोनों ऑप्टिक्स के साथ आती है।
सो होप कर रहा हूँ ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। यदि वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना और बेल आइकन दबा देना जिससे कि लेटेस्ट वीडियो आप तक पहुँचती रहे। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।